हेलो फ्रेंड्स, मैं आर के दुबे Eduncle के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आज फिर से आपके लिए एक अनाउंसमेंट लेकर आया हूँ। और ये अनाउंसमेंट है कि हमारा जो CTET January 2024 वाला ये टेस्ट क्या है फ्रेंड्स, हम ये देखते हैं कि जो हमारी जो सीबीएसई है, सीबीएसई हमारे जितने भी जो, अ, सेंट्रल लेवल के स्कूल हैं उनके लिए एक एग्ज़ाम कराती है पात्रता परीक्षा, और उसका अनाउंसमेंट 2024 का हो गया है। आगे हम इस पर बात करते हैं कि ये जो central teacher eligibility test January 2024 है, इसके लिए जो अभी जो हम देखते हैं कि नोटिफिकेशन जारी हुआ है, तो सबसे पहले हम ये बात कर लें कि जो एप्लीकेशन जो स्टार्ट है, ये एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो रहा है इसका फॉर्म फिल करने का, तो उसमें देखिए फ्रेंड्स कि डेट है हमारी यहाँ पर 3 नवंबर 2023, यानी फॉर्म कल से फिल होना स्टार्ट हो गए। आगे हम फ्रेंड्स बात करें कि जो इसकी क्लोजिंग डेट है लास्ट, वो रखी गई है 23 नवंबर 2023। और यहाँ पर देखिए हम CTET की जो एग्ज़ाम डेट है वो भी बिल्कुल डिक्लेयर कर दी है 21 जनवरी 2024, यानी बिल्कुल ये स्थिति क्लियर है आपके सामने कि आपके पास इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए नवंबर, दिसंबर और जनवरी की 21 तारीख, यानी अप्रोक्स हम मान के चलें कि 3 महीने के आसपास का जो टाइम है आपके लिए। और वैसे माना भी जाता है कि किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए अगर, अ, 3 महीने 4 महीने अगर अच्छे से हम दे दें प्रॉपर अपन एक टाइम टेबल बनाकर, तो एग्ज़ाम क्रैक हो जाता है। तो बिल्कुल आप यहाँ पर तैयार हो जाइए, क्योंकि बहुत से जो हमारे स्टूडेंट हैं जो जिनको केंद्रीय सेवाओं में जाना था, सेंट्रल के स्कूल में पढ़ाना है, जिसमें एन वी एस होगी, एन वी एस वाली वैकेंसी होगी, के वी वाली वैकेंसी होगी, साथ में देखते हैं डी एस एस बी की वैकेंसी है, ई एम आर एस की है, ये कई ऐसी वैकेंसियाँ हैं जहाँ पर CTET को, अ, मांगा जाता है। आगे हम बात करते हैं कि मोड ऑफ अप्लाई। तो फ्रेंड्स ये है ऑनलाइन, कि आपको जो फॉर्म फिल करना होगा वो फॉर्म फिल आपको ऑनलाइन करना होगा, जिसकी वेबसाइट है W W dot C T E T और dot N I C dot in. आगे हम बात करते हैं फ्रेंड्स, देखिए कि ये इसका ऑथेंटिक हम बात कर लें कि जो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसने जो कल, अ, जारी कर दिया है, 2 नवंबर को ये जारी किया था। और हम ये देखते हैं कि ये जो शिक्षक पात्रता परीक्षा है केंद्रीय, ये इसका 18वां संस्करण आयोजित होने जा रहा है और ये परीक्षा 135 शहरों में 20 भाषाओं में आयोजित की जाएगी। यानी देखिए फ्रेंड्स कि 135 शहरों में, ऑल इंडिया के 135 शहरों में ये एग्ज़ाम होने जा रहा है, जिसका पूरा जो विस्तृत जो बुलेटिन है, जानकारी है, वो आपको इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है C T E T dot N I C dot in पर वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। आगे हम बात करें फ्रेंड्स कि schedule and mode of examination, क्या इस जो होने जा रहा है 21 जनवरी को, उस 21 जनवरी 2024 को जो एग्ज़ाम होगा, तो ध्यान रखना कि फर्स्ट पारी में एग्ज़ाम हो रहा है फ्रेंड्स किसका, यहाँ पर पेपर सेकंड। अब ये पेपर सेकंड क्या है फ्रेंड्स कि यहाँ पर दो एग्ज़ाम, जिसे हम कह सकते हैं कि एक तो प्राइमरी स्कूल टीचर वाला और एक अपर प्राइमरी वाला। तो यहाँ पर सेकंड पेपर का मतलब है जो स्टूडेंट सिक्स से लेकर और एट तक के टीचर बनने जा रहे हैं उनके लिए एग्ज़ाम आयोजित होगा। और ये टाइम बता दिया है, टाइमिंग कि ये हुए साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक, ढाई घंटे का यहाँ पर ये टाइम दिया है। और अगर हम बात करें फर्स्ट पेपर की तो उसका टाइम लिखा है दो बजे से साढ़े चार बजे तक का, ठीक है, वही ढाई घंटे का। तो 21 जनवरी को फर्स्ट पारी में पेपर सेकंड है, ध्यान रखना है आपको, और जो सेकंड पारी है वहाँ पेपर फर्स्ट है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए स्ट्रक्चर ऑफ कंटेंट, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। वही बात देखिए कि जो पेपर होगा वो एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव होगा, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यहाँ पर एमसीक्यू टाइप से पेपर आएगा। और दो पेपर की वही बात जो अभी हमने करी थी कि पेपर फर्स्ट है, देख लीजिए आप, पेपर फर्स्ट जो है वो पेपर फर्स्ट है क्लास वन टू फिफ्थ, ठीक है, और वही पेपर सेकंड है जिसकी बात हमने अभी करी थी वो है क्लास सिक्स टू एट। यानी आपको ये ध्यान रखना है इस किस तारीख को थोड़ा सा कि जो फर्स्ट पारी में सेकंड पेपर होगा, इस चीज़ पर ध्यान रखना फ्रेंड्स, और जो दूसरी पारी है सेकंड पारी उसमें फर्स्ट पेपर होगा, ठीक है। आगे देखते हैं structure and content paper first क्या होगा। देखो एक यहाँ पर बात ये आप अच्छे से ध्यान रख लीजिए फ्रेंड्स कि no negative marking, no negative marking यानी इस एग्जाम में आपके लिए बोर्ड ने कोई नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं किया है, यानी आपको जितने क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे आपको वहाँ पर अटेम्प्ट करने हैं। बात करते हैं क्वेश्चन की। देखिए ये है क्लास वन टू फिफ्थ वाले का पेपर फर्स्ट, जिसमें हम बात करते हैं कि फर्स्ट पेपर है हमारे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी वाला, कंपलसरी पेपर है के लिए। थर्टी क्वेश्चन है इसके अंदर और थर्टी क्वेश्चंस थर्टी मार्क्स के।
यानी टोटल हम बात करते हैं 150 एमसीक्यू हैं और 150 ही मार्क्स वहाँ पर हो जाते हैं, यानी एक प्रश्न आपका एक नंबर का होगा। तो ये हो गया आपका चाइल्ड डेवलपमेंट वाला। और सेकंड जो है हमारे ये लैंग्वेज हो जाती है जो कंपलसरी है आपके। अब लैंग्वेज की मैं आपको एक बार यहाँ पर समझा देता हूँ, इसमें होता क्या है फ्रेंड्स कि जैसे दो लैंग्वेज है, आप देखिए लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड, तो आपको यहाँ पर दो लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, यानी आप हिंदी इंग्लिश करिए या फिर इसके अलावा आपको जैसे संस्कृत लीजिए संस्कृत लीजिए या पंजाबी गुजराती, जितनी भी आपकी जिस जो आपने पढ़ी है अपने करियर में जीवन में, वो आप दो लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसमें सेलेक्ट करने का तरीका ये होता है फ्रेंड्स कि पहले तो आपको फर्स्ट लैंग्वेज आप वो सेलेक्ट कीजिए जो आपको दो लैंग्वेज में थोड़ी सी टफ लगती हो, यानी पहली लैंग्वेज का जो पेपर बनता है वो थोड़ा सा सेकंड की तुलना में हम देखें तो थोड़ा सा आसान सा होता है। तो आप फर्स्ट लैंग्वेज वो रखिए जहाँ पर आपको थोड़ी सी दो की चॉइस में एक ज़्यादा टफ लगता हो। दूसरी लैंग्वेज आपको जो आपका बिल्कुल सॉलिड है वहाँ पर आपको सेकंड पे उस लैंग्वेज को रखना है। फोर्थ में हम देखते हैं ये मैथमेटिक्स है, जनरल जो हम बात करते हैं कि वन से फिफ्थ में जो आती है उस लेवल की यहाँ पर आपको मैथमेटिक्स मिलेगी। और आगे है फिफ्थ नंबर पर एनवायरमेंटल स्टडी, जो आपका पर्यावरण वाला है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके भी आप देखिए वही सेम तीस क्वेश्चन है और तीस मार्क्स के हैं, बिल्कुल आसान सा है। अब आगे हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स हमारे जो हमारा सेकंड पेपर था, यानी क्लास सिक्स टू एट वाला। अब क्लास सिक्स टू एट वाला है तो अब इसमें हम देखते हैं, देखिए वही आपके यहाँ पर 150 क्वेश्चन है सबसे पहले तो, और वही 150 मार्क्स के हो गए। अब इसमें आप देखिए कि फर्स्ट पे हमारे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, ठीक है, इसके भी आपको देखिए 30 क्वेश्चन हैं और वही 30 मार्क्स के हैं। वैसे ही यहाँ पर भी एल वन में या पेपर फर्स्ट की हमने जब बात करती लैंग्वेज की सिलेक्शन की, ऐसे ही यहाँ पर भी आपको दो लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड। वही आप ध्यान रखना है, लैंग्वेज सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों के सामने ये होती है कि हम किस लैंग्वेज को फर्स्ट पर रखें और किस लैंग्वेज को सेकंड पर रखें। तो आप ये ध्यान रखिए, क्लियर कर लीजिए आपके माइंड में कि आपको लैंग्वेज फर्स्ट वो रखनी है कि जैसे आपकी कोई भी दो लैंग्वेज है जो आपने पढ़ी है जीवन में, तो उसमें जो आपको टफ लगता है दोनों में से कंपेरेटिव में, तो उसको तो रखिए फर्स्ट पर, और आपको लगता है जहाँ पर ये ईजी है मेरे लिए या मेरे लिए लैंग्वेज स्ट्रॉन्ग है जहाँ पर मैं अच्छा स्कोर कर सकता हूँ, उसको रखिए आप सेकंड पर। वही आपके अब यहाँ पर होता क्या है, देखिए कि जो बच्चे साइंस से हैं, साइंस फील्ड से हैं, वो मैथमेटिक्स एंड साइंस इस वाले में, फोर्थ वाले में ये सेलेक्ट करेंगे, और जो बच्चे सोशल साइंस के आर्ट्स वाले हैं वो सेलेक्ट करेंगे social science and social studies वाले को। बस ये पेपर में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि पेपर पूरा एक आएगा, उसमें से जब पार्ट होगा और लग रहा है देखिए यहाँ पर, तो आपको आर्ट्स वालों को ये सेलेक्ट करना है और साइंस वालों को मैथमेटिक्स एंड साइंस दोनों सेलेक्ट करनी है। साइंस वालों के लिए मैथमेटिक्स के भी क्वेश्चंस रहते हैं, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, सिक्सटी क्वेश्चन है और सिक्सटी मार्क्स के हैं। तो साइंस वाले के लिए हो क्या जाता है कि यहाँ थर्टी थर्टी का डिवाइडेशन होता है, यानी तीस क्वेश्चन उनके साइंस के होते हैं और तीस ही क्वेश्चन किसके होते हैं, मैथ्स के क्वेश्चन वहाँ पर होते हैं। सोशल स्टडीज वालों के लिए क्या होता है सोशल साइंस में कि पूरे जो सिक्सटी जो क्वेश्चन होते हैं वो एस एस के ही होते हैं यहाँ पर। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं आगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स syllabus ऑफ टेस्ट, जो आपको जो CTET की जो साइट है हमारी वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और मीडियम ऑफ पेपर आप देख लीजिए, यहाँ पर पेपर बाइलिंगुअल होगा, इंग्लिश में भी आपको मिलेगा और हिंदी में भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। बेस ऑफ टेस्ट पेपर, ये देखिए फ्रेंड्स जो बेस होगा वो बेस होगा बिल्कुल आपके paper first N C E R T one to six, जो हमारी स्कूल की जो क्ला-, क्लासें हैं और स्कूल का जो पाठ्यक्रम है जहाँ पर हम एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम को पढ़ते हैं तो वहीं पर ये बेस्ड होगा पूरा पेपर। आगे देख लीजिए क्वालिफाइंग criteria. अब बात करते हैं हम यहाँ पर कि कितने मार्क्स पर ये क्वालिफाई होगा। तो जनरल वालों के लिए बिल्कुल क्लियर कर देते हैं कि जनरल वालों के लिए सिक्सटी परसेंट यहाँ पर लाना अनिवार्य होगा, यानी साठ परसेंट हम वन फिफ्टी क्वेश्चन हो गए या वन फिफ्टी मार्क्स हो गए, तो उसमें आप देखिए यहाँ पर कि साठ परसेंट का मतलब हो गया कि नब्बे, नब्बे यहाँ पर प्रश्न क्वेश्चन यहाँ पर सही होना चाहिए। और हम बात ये करते हैं नब्बे क्वेश्चन का मतलब ये हो गया कि आपके नब्बे नंबर आने चाहिए नाइन्टी, तब जाकर आप ये टेस्ट क्वालिफाई कर पाओगे जनरल वाले। और जो अदर कैटेगरी है जहाँ पर हम रिजर्वेशन की बात करते हैं, रिजर्व कैटेगरी, तो हम ये मान के चलें कि फिफ्टी फाइव परसेंट में रिजर्व कैटेगरी का CTET क्लियर हो जाएगा। अब हम आगे बात करते हैं कि फ्रेंड्स ये एप्लीकेबिलिटी कहाँ पर ये अप्लाई होगा, ये टेस्ट है कहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो जितने भी हमारे ऑल C B S E affiliated जो स्कूल हैं वहाँ पर इस CTET की आवश्यकता पड़ेगी। जितने भी हमारे C B S E based होंगे वहाँ पर होगी। के वी एस के जो हमारे केंद्रीय विद्यालय हैं वहाँ पर इनकी ज़रूरत होगी, एन वी एस होगी और सेंट्रल टाइबेटन स्कूल जितने भी है सेंट्रल से जितने भी टाइप हैं स्कूल, वहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के जो स्कूल हैं वहाँ पर भी CTET की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, आगे हम बात करते हैं फ्रेंड्स वैलिडिटी की। तो वैलिडिटी आप देख लीजिए कि ये जो CTET की जो सर्टिफिकेट है, पहले तो स्टार्टिंग में होता क्या था फ्रेंड्स कि ये जो CTET का सर्टिफिकेट था ये सिर्फ सात साल के लिए वैलिड होता था, लेकिन अब इसकी जो वैलिडिटी है वो कर दी है लाइफ टाइम, कि एक बार आप क्वालिफाई करोगे तो आप जीवन भर इस सर्टिफिकेट को यूज कर सकते हो। आगे हम बात करते हैं फ्रेंड्स कि फ़ीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर आप देख लीजिए यहाँ पर कि क्या है कि वही हम बात करें जनरल ओबीसी नॉन क्रिमिनल की, वही है पेपर फर्स्ट की अगर बात करें हम फर्स्ट और सेकंड, अगर आप सिंगल अप्लाई करते हो या पेपर फर्स्ट या पेपर सेकंड, तो जनरल और नॉन क्रिमिनल जो ओबीसी है उसके लिए एक हज़ार रुपये हैं। और अगर आपने दोनों ही पेपर यानी बोथ फर्स्ट और सेकंड पेपर करा तो आपके लिए बारह सौ रुपये यहाँ पर फ़ी पे करनी होगी। और हमारी जो रिजर्व कैटेगरी हैं जिसमें हम एस सी, एस टी और ये डिफरेंट एबल्ड जो पर्सन हैं उनके लिए अगर सिंगल पेपर के लिए करते हैं तो वही पाँच सौ रुपये। और यहाँ पर हम बात करते हैं अगर दोनों पेपर अप्लाई करते हो तो हो जाएगी छः सौ रुपये। ठीक है, नॉन रिफंडेबल है, ध्यान रखना फ्रेंड्स, रिफंड नहीं होगा, इसलिए ध्यान से फिल करिए, चॉइस चूज कीजिए आप एग्ज़ाम को और फिल कीजिए। अब देखते हैं हाउ टू अप्लाई, यानी आपको ये CTET का जो फॉर्म है, इस CTET के फॉर्म को अप्लाई करना है तो क्या करोगे कि आप सबसे पहले साइट को सर्च करना। साइट है इसकी W W dot C T E T dot N I C dot in. ये आप जैसे सर्च करोगे तो आपके पास ये विंडो खुलेगा और वहाँ पर सबसे पहले आपको ये देख लेना कि जो हमारा जो न्यू रजिस्ट्रेशन वाला आ रहा है यहाँ पर, इस न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पर आपको जाकर अपनी पूरा जो रजिस्ट्रेशन है वो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और फिर उसके बाद आप अपना फॉर्म जो स्टेप बाय स्टेप आगे फिल कर सकते हो। आगे हम बात करें फ्रेंड्स कि ये जो आपके लिए मेरे द्वारा CTET के बारे में इंफॉर्मेशन लाई जा रही है, ये इसलिए फ्रेंड्स कि आप जो अब तैयारी कर रहे हो इतने साल से, या फिर जो जिनका अभी बी एड क्लियर हुआ था वो सब वेट कर रहे थे कहीं ना कहीं जो के वी के स्कूल हैं, जो एन वी एस हैं, जहाँ अच्छी हम ये मान के चलते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता है, एजुकेशन अच्छी होती है, उनका जो syllabus है एडवांस syllabus होता है, तो वो सारे अगर आप अच्छे एनवायरनमेंट में काम करना चाहते हो तो उसके लिए आपको लिए CTET करना अनिवार्य हो जाता है। इसी तरह की जो हमारी जो इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेशन के लिए जुड़ने के लिए हमारे जो Telegram जो चैनल है, Telegram Channel को फ्रेंड्स आप ज्वाइन कीजिए, जिसमें Eduncle फर्स्ट है और हमारा जो यूट्यूब चैनल है UGC NET Ki Taiyari, इस पर आप इसको आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो लेटेस्ट जो अपडेट हैं वो अपडेट आपके सामने लाते रहें। Thank you friends.